भगवान बुद्ध और चक्शुपाल एक बार भगवान बुद्ध जेत्वन बिहार में रह रहे थे, भिक्षु चक्षुपाल भगवान से मिलने के लिए आये थे उनके आगमन के साथ उनकी दिन चर्या, व्यवहार और गुनों की चर्चा भी हुई भिक्षु चक्षुपाल अंधे थे एक दिन बिहार के कुछ भिक्षुओं ने कुछ मरे हुए कीडों को चक्षुपाल की कुटी के बाहर पाया और उन्होंने चक्षुपाल की निंदा करनी शुरू कर दी कि उन्होंने इन जीवित प्राणियों की हत्या की भगवान बुद्ध ने निंदा कर रहे उन भिक्षुओं को बुलाया और पूछा कि क्या तुमने भिक्षु को कीडे मारते हुए देखा है उन्होंने उत्तर दिया नहीं इस पर भगवान बुद्ध ने उन साधकों से कहा कि जैसे तुमने उन्हें कीडों को मारते हुए नहीं देखा वैसे ही चक्षुपाल ने भी उन्हें मरते हुए नहीं देखा और उन्होंने कीडों को जान बूच कर नहीं मारा है इसलिए उनकी भर्थसना करना उचित नहीं ह भिक्षों ने इसके बाद पूछा की चक्षुपाल अंधे क्यों हैं। स्त्री की आखें ठीक हो गई। पर उसने दासी बनने के भैसे यह मानने से इनकार कर दिया। चिकित्सक को तो पता था कि उस स्त्री की आखें ठीक हो गई है। वह जूट बोल रही है। उसे सबक सिखाने के लिए या बदला लेने के लिए चक्षुपाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला फिर अंधी हो गई। वह कितना ही रोई पीटी लेकिन चक्षुपाल जरा भी नहीं पसीजा। इस पाप के फलस्वरूप अगले जन्म में चिकित्सक को अंधा बनना पड़ा। आपको यह भगवान बुद्ध की कहाने अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद।